नमस्कार दोस्तों मैं माईपाल चोधरी माईपाल इंटेरियर डेकोरेटर में आपका स्वागत करता हूँ और आज हम आए है LCD यूनिट बनाने को और जो अपना LCD यूनिट होता है उसका जो पहला इस्टेक्चर बनता है और पूरे होल का रिनिवेशन में आपको स्टेप बाई स्टेप बताऊंगा जो बहुती सहरल और आसान है दिवार पे पहले पट्यां फिट करते हैं जैसे यहां पे काम कर रहे हैं और इन पट्यों को फिट करने के बाद में इसको लाइन डोरी लगा के एकदम सीधा किया जाता है और अभी आप देख पा रहे हैं कि इसमें एच्छे पट्या फिट हो गई है और उपर से एक आड़ी पट्टी और लगाई जाएंगी आप वीडियो को फूल वाज कीजिए पट्या फिट होने के बाद में उसके उपर 18 mm की प्लाई की सीट ठोक दी गई है और बीच में जहां टीवी लगेगी उसके लिए एक्स्ट्रा फ्रेम बनाई गई है और जैसा कि आप देख पा रहे हैं होल एकदम पूरा ना दिक रहा है और अब आगे में आपको वीडियो में बताऊंगा कि इसको कैसे वीनियर लगया जाता है कैसे चार कोल लगया जाता है कैसे इसकी माई का लगाई जाती है जो फाइनल शो है वो आपको वीडियो के एंड में देखने को मिलेंगा अभी इस वीडियो में आप देख रहे है कि चारों तरफ से बले कलर का हमने वीनियर लगाया है नीचे में दो ड्रावर बनाए है इधर में ये सेटप बॉक्स रखने की जगा है और इसकी जो वाइरिंग है वो भी मैं आपको बीच बीच में बताते रहूंगा और जो सामने से ये जो देड इंची की टककर दिख रही है जिसको LED लाइट बोलते हैं और कई को रूप लाइट भी बोलते हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये वापस यूनिट आपको सीधा होके दिख रहा है और ये साइड में जो गाला काटा है यहां पे हमने स्विच बोर्ड लगाने के लिए ये गाला काटा है और इस राइरन्ग का कहीं भी उल्जन दिखने को नहीं होना केबल्स वायर सब औरगरं रहते हैं कहीं से भी वायर और स्विच बोर्ड बाहर नहीं दिखते है और आप देख सकते हैं कि बीच में ये सफेड कलर का हमने चार कॉल लगाया है उपर में भी ये चार कोल की पट्टी द और उसकी जो प्राइस रहती है वो करीब 6,000 के लंसम रहती है और बीच में ये LCD की फ्रेम फिट करने के लिए थोड़ी सी जगा छोड़ी हुई है ये छोड़े तो भी ठीक है नहीं छोड़े तो भी उससे कोई फरक नहीं पड़ता है लेकिन हमने ये फ्रेम लगाने के लिए बीच में थोड़ी सी खाली जगा रखी है और ये चार कोल थोड़ा सा टेक्चर फिनिस में रेता है और ये मैंने एक टुकड़ा हाथ में लिया है ये चार एमिम जाड़ा रेता है चार कोल और इस चार कोल को चिपकाने के लिए संभवते इसमें सिलिकॉन का भी प्रियोक क किया जाता है और हमने यह फेविकॉल प्रोबोंड का यूज किया है फेविकॉल प्रोबोंड एक रवर टाइप का एडेसिव रहता है जो प्लास्टिक सीट चिपकाने के लिए काम में आता है चारकॉल चिपकाने के लिए काम में आता है अलांकि एक्रेलिक माइक का भी जो र करती है यह अभी आपको चिपका तेवे हम हर एक चीज को लाइव दिखा रहे स्टेप बाई स्टेप कि यह दीरे-दीरे इसको ऐसे फेलाया जाता है और बरसात के मौसम में भी यह बहुत ही अच्छे से पकड़ करता है अभी इसकी सीलिंग और इसका वाल एकड़म आपको यह पूराना कलर दिख रहा है जैस जैसे वीडियो आगे बढ़ेंगा वैसे वैसे इसका रिनिवेशन होते वे आपको दिखाई देंगा यह फेविकॉल को एक टुकड़े से सावधानी पूरोग फेलाना होता है और यह कलर की साइड से बिल्कुल नहीं गिरने को होना जैसे यह जो प्लास्टिक फेविकॉल कलर की साइड लग जाता है तो इसको छुड़ाना मुश्किल होता है और यह चारकॉल बहुत ही सेंसेटिव प्रोडेक्ट है इसके उपर जैसे वुड़ पॉलिस है थीनर है या कोई भी पेट्रोलियम पदार्त इसके उपर गीरता है तो इसमें खराब होने की संभाव ना रेती है तो इस चीज का भी हमने विशेश ध्यान रखा है और साइड में आप देखे तो यह जो डाइनिंग एरिया है डाइनिंग एरिया में जाने का जो दर्वासा है उसको हमने विनियर से फ्रेमिंग कर लिया है पॉलिस अभी भी इनका बाकी है अभी यह थोड़ी देर में आपको यह पट्टी यहां पे चिपकई हुई दिखेंगी यह देखें इस वर्ट में आपको यह पूरी तरह से ऐसे फाइनल दिख रहा है जिसमें पॉलिस को छोड़के पूरा इसका विनियर लग गया है पूरा इसमें चारकॉल लग गया है तो ड्रावर है इसके उपर हाई ग्लोसी की माई का लगी हुई है विनियर भी कापी अच सीट मार्केट में मिलती है उसे कम में भी मिलती है और हाई ग्लोसी जो रहती है वो डाई आजार रुपए की एक सीट आती है आप में सीलिंग को देखें सीलिंग में भी अच्छा कलर कॉमिनेशन किया है और सीलिंग को कंसिल नहीं किया गया है इसमें केवल वाइट कलर की LED लाइट है लगी हुई है और इस वीडियो में अभी आप देख पा रहे हैं इसको पॉलिष की हवा है जिसको मेला माइन पॉलिस बोलते है और पॉलिष का एक दूसरा भी प्रकार रहता है जिसको मेट फिनिश बोलते हैं ये गलोसी फिनिस पॉलिष है और साइड से जो हमने सीरीज के लिए जगा रखी थी यहां पे हमने वार्म वाइट के एक सीरीज लगा दी है तो अभी यह दिन के टाइम में वीडियो सोट लिया गया है तो यहां पे लाइट का इफेक्ट आपको पूरा नहीं दिख रहा है और नीचे में जो ट्रावर है वो क्रीब दो फिट वी टेक्चर के ऊपर कोई भी दूल्मिटी ना लगे नीचे में शेट आप ऊक्स रखने की जगा है वैसे सेटब वोक्स ज्यादा तर लोग टॉप के ऊपर रखते हैं उपर रखने सी किया होता है कि जो टीवी से आने वाल जो केबल से वह जब सेटबवक्स को अटेच होते है तो वहां पर उसका मालूम चलते रहता है इसलिए हमने केबल छुपाने के लिए इसको निचे में रखा है और इस साइड से भी यह सीरीज आपको दिख रही है जो यहां से यह गोल्डन कलर की दिख रही है यह पूरा होल वापिस एकदम रिन्यू हो गया है और यह साइड में लगावाज स्विचबोर्ड है जो प्रेंट साइड से दिखा ही नहीं देता साइड से इसको ओन आफ किया जाता है इसलिए आप सभी इस वीडियो को लाइक कीजिए कर दो की दो कि दोस्के ड़ता है जा भावाज से रहीं देता है कि दोस्के है अभाज से जांस से दोस्टावाज से पत्राइक को लागश चछिए